पॉरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा आज भी दिन में बारा बजकर पच्छास मिनर तक रेवती नक्षत्र में चलते रहेंगे तत्वाश्यात अश्विनी नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षत्र स्वामी केतु है आज के जन्मे जार तक सुंदर, अपने परिवार के प्रती निष्ठावान, महत्पूर्ण, ब्रक्तित्तो वाले, आत्मसंबान, प्रसिद्धी पाने वाले, भागेशाली और उच्छा भिलासी होते हैं ज़ि सहयोगी लगने करहाद दसा ठीक रही, केतु और मंगल की इस्थिती अनकूल गही तो पूर्ण सफलोंगे चंद्रमा आज बारा बचकर पच्छास मिनट तत मीन रासी में ही चलते रहेंगे तत पस्चात मेश रासी में प्रिवेश कर जाएंगे जिससे रचनात्मक क्रिया सीलता और अपने करतवे के प्रति संजीदगी बनी रहेगी विभागी सहयोग जारी रहेगा, हाला कि अभिकारियों की सकारात्मक विशा निर्देश में थोड़ा उतार चड़ाव संभव है और समय समय पर मन में टालू प्रवरिती और आला से कारे छेत में बाधत बन सकते हैं स्वभाव में उगरता और हर कारे के प्रति जल्दबाजी की भावना बनी रहेगी स्वास संबंदी जटिलताओं पर सालधानी रखनी चाहिए साथी साथ वाहन सावधानी से चलाएं मेश रासी के जात्मों के लिए सकारात्मक उत्साह में कमी आत्म विश्वास में रास, मानसिक व्यद्रता, हर काम करने के प्रति जल्दबाजी और सभाव में उगरता संभावित है किसी एक विशेपन निरने लेने में आज थिरता महसूस होगी जदि धैर्य और सायम बनाए रखें तो रचनात्मक रियाशिलता बनी रहेंगे भावनात्मक लगाव विक्सित होगा और उर्जावान बनी रहेंगे कारे छेत की निरनतरता बरकरार रहेंगी नई कार्यों जणाव के प्रस्ताव विक्सित करने में मदद मिलेगी और आठिक लाव के नई आवसर सामने आएंगे वैवाहिक प्रस्ताव सफल रहेंगे विद्यात्यों को सहचड़ी कार्यों में सफलता मिल सकती है अपने प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश राज के जात्कों के लिए स्वास समंधी सावधानी रखनी चाहिए आज केतु का नक्षत्र होने से हर काम करने के प्रति अनावसर जल्दबाजी व्यगरता और धन खर्च की स्थिति संभावित है हलाकि आपकी कार्योजनाएं पूरुवत चलती रहेंगी और नई कार्योजनाओं के लिए आपकी ततपरता और क्रियासीलता बनी रहेंगी आथिक लाहमन मुताबिक मिलता रहेगा मगर निर्णय लेने की छमता प्रभावित होगी और नीजी सुक संसाधनों पर खर्च की स्थिति बनती है मिध्याथियों के लिए आज का भी नल्कूल रहेगा सुच्छा प्रतियोगता में सफलता मिलेगी पारिवारिक दायत की पूर्ति होगी और छोटी यात्रा का योग उलता है मिध्यूं डाचिके जात्मों के लिए कार्योजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी नई कार्योजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे और उसको अपसरलता से संपन भी कर सकते हैं सफलता हर छेत्र में हासील होगी जिससे आदमिश्वास और पारिवारिक प्रफिष्ठा में प्रिद्धी होगी आथिक लाव की इस्तिती मन मुताबिक बनी रहेगी संतान संबंधियों देशों की पूर्ति होगी मगर थोड़ा मानसिक दबाओं महसूस करेंगे विद्ध्याथियों को करतियों की परिच्छाओं में सफलता मिलेगी साथी स्वास संबंधियों जटिलतां पर आवस्वक सावधानी बनाए रखते हो करकराश्य के जात्मों के ब्योसाय संबंधियों मामलों में पूरी तरह से सफलता का संकेत मिलता है बहुत दिक छंता का विकास होगा कारियों की अधिकता के साथ ही नियत्तित करने का मौका मिलेगा आपकी कारियों जिनाय मन मुताविक धंग से पूरी होगी मगर संबंधियों में भाग दोड़ और मानसिक और दिग्नता की इस्तिती भी बनी रहेगी नौकरी करने वाले कर्मचारियों के सोचे हुए ज्यादा तरकारे पूरे होगे और आठिक लाप मन मुताविक बना रहेगा मगर संबंधियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा परिश्रम के अनुसार फ़ल की प्राप्ति होगी साथ ही स्वास संबंधी आवसक साउधानी बनाए रखे सिंगरासी के जातों के लिए नीजी संबंधों में सुधार और भावन अत्मत या सिल्ता बनी रहेगी कारे च्छेत में आ रही रुकावरे खत्म होगी और काफी दिनों से रुके होगे कारे भागे पर संबंध होगे मगर आत्मिस्वास और सक्रियता में उतार च्छाव संबंध है हलाकि कारी और जिनाव में गती आएगी साशन सब्ता वाधिकारियों का सहीयोग बन रहेगा धार्मिक भावना में बिद्धी होगी करन्याराशी के जात्कों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा कारेच्षेत की निरंतर्ता बनाए रखने में मशक्कत करनी पड़ेगी ड्रावसाइक मामलों को सुद्रिठ करने में सहीयोग मिलेगा मगर नई कार्योजनाव के लिए आपकी सक्रियता मानसी कस्तर पर प्रभावित रहेगी चंद्रमा केत्व के नक्षत में आठमे भाव में बैठे हैं मन के नकारात्मक विचारों से परहेज करें साथक प्रयास जारी रखें सफल रहेंगे आठिक लाव मन मुताजित मिलता रहेगा छोटी यात्राएं संभावित हैं मगर संतान संभन्दी चिंता बढ़ सकती है द्याथियों को अध्यान अध्यापन में सहीयोग मिलेगा स्वास संभन्दी आवसक सावधानी बनाए रखें और वहां सावधानी से चलाएं तुला राशी के जातों के लिए अच्छे समय का संकेत मिलता है मानसिक और सारी रिकस्तर की उर्चा बनी रहेगी नीजी निवेस और कारिक्ष्यत में दिडिच्छा सकती और सकारात्मक पहल लाव दिलाएंगे चंद्रमा के केत्व की नक्षत में होने से कुछ कामों में नकारतमक विचार पहल करेंगे और वुकावट की संभावना भी बनती है मगर अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा साजे रारी के कामों में सावधानी बरकरार रखें कारियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी पारिवारिक सहयोग बना रहेगा और सुख सभागन दिद्धी होगी बिश्चिक राशे के जात्कों के लिए सारीरिक स्वास्त कारियोजनाई और मानसी कुर्जास तर प्रभावित हो सकता है चंद्रमा केतु के नक्षत्र में आपकी राशी से छठमें चल रहे है नई कारियोजनाओं के प्रती दिढ़िच्छा सकती और आत्मिश्वास के प्रभावित होने का संकेप भी मिलता है हलाकि शासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा और कारेक्षित की मिरंतरता बनी रहेगी ब्यावसाई की स्थिर्ता महसूस करेंगे और रूके हुए काम संपन हो सकते हैं आथिक लाव की स्थिती सामान रहेगी आवसक संसाधनों में ब्रिध्धी होगी बिध्याथियों को अध्यान अध्यापन में महनत करनी पड़ेगी और सासंबंदी आवसक साहणी बनाए रखे धनु रासिवाले जातक सारिदिक और मानसिक अस्तर पर प्रभावित रहेंगे अनावसेक ब्रगरता हर काम करने के प्रति जल्दवाजी और आत्मिश्वास में उतार चड़ाव संभावित है हलाकि अधूरे काम पूरे होंगे नई कार्योजना को लागू करने में सफल रहेंगे आर्ठिक लाव की इस्तिती मन मुताबिक बनी रहेंगे शासार सब्ताव अभिकारियों का सहीवग भी बना रहेगा मिद्गार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायत रहेगा प्रतियोगी परिक्षाओं में सफल होने का संकेत मिलता है मगर वाहन सावधानी से चलाएं और स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखें मकर राशिवाले जात्कों के लिए कार एचे से संबंदित मामले चलते रहेंगे और नेजी मामलों के संदर्म में आर्थिक निवयस की सोच विक्सित होगी हलाकि कार्वी और जनाओं में साथक प्रयास जारी रहेगा मगर पारिवारिक सुख संतुष्टी और सुखत भविश्य की चिंता बनी रहेगी कुछ मामलों में अनावसक चिंता ब्यगरता और जल्दबाजी भी महसूस होगी आर्थिक लाब सामाने रहेगा नेजी संबंद प्रगाड होंगे और स्वास संबंदी आवसक सावधानी रखनी चाहिए मेध्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रियास जारी रखे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा कुम्भ राशी वाले जात्कों के लिए आज का दिन पराक्रम बढ़ाने वाला होगा मगर तर्ग भी तर्ग करने की प्रवृत्ती भी बनी रहेगी मन का अंतरदंद आपकी कारेच्षमता और आत्मिश्वास को प्रभावित कर सकता है हलाकि कारेच्षत की निजन तर्था बनी रहेगी और आठिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा बड़े बुजुर्गों का सहयोग और उनकी प्रेणा लावड़ायक सिद्ध होगी के लिए वाड़ी में व्यद्रता और आठिक पर्षकी चिंता स्वाभाविक रूप से बनी रहेगी हलाकि हर कामों में द्रिष विश्वास की भावना जगरत होगी और बौधिक चंता का विकास होगा कार्य और जिनाओं की निरंतरता बनी रहेगी और आठिक लाप सामान रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे मगर कार्य चेत के प्रपी पहल और आपने श्वास बनाए रखें संतान संबंदी चिंता कुछ बातों को लेकर बनी रहेगी मिध्यातियों को सिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी साथी साथ्फ्रा संबंदी आवसट सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं आज के लिए बस इतना ही कल फिर्मी लेंगे ओम नमाशिवाए